नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल औल एक्जाम गाइड गूरूपर जुड़ते जाएए दोस्तों क्लास टाट हो गई है सभागत है आप सभी का अनुच कुमार डिंपी वरुन सुमित विद्या सागर राहुल पंडित जुड़ते जाएए दोस्तों राहुल कुमार रमेश हरेंद्र प्रिया तूमर नजरीन पूनम योगेंद्र ललित संजू जया भारती चौहान संगर जैमा बगलाश्री खुश सबसे पहले तो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं आप सभी के लिए और एक्साम गाइट गुरू के 250 महत्पूर कॉशन की सीरीज है लाइफ क्लासे का टाइमिंग है आप लाइफ क्लासे भी जॉइन कर सकते हैं सभी वीडियो को लाइक करके लिंक को अपने दोस्तों के सा शेर कर दें सभी सबी आँसर देंगे चली दोस्तों इस टार्ट करते हैं बहुत बहुत धनिवाद सोनी साहु जी यह महाकाल यह महाकाल सुरू करते HIV क्लास सबसे पहला पूशन हिमाले के दक्षनी भाग को क्या कहा गया है राइट आँसर क्या है पताईए हिमाले का दक्ष subscribe करें बैल आइकन on करके वीडियो को ज़रूर लाइक करते जाया है आप से ये पुछा घ्लियो बताईएन से क्या हो जाएगा तो इसका सही अत्रों घ्लियो से कौषन देखते हैं Champions next question क्या है यह रहा स्कीन पर अगला question comment box में answer देना है वह इस तरोत जिसमें partly पुत्र के प्रिशाशन का वरणन होता है right answer क्या है comment box में comment कर बताना है सभी बताएंगे screen पर जो question इसका सहीत्र क्या हो जाएगा चैम सभी बताएंगे right answer for this question great job keep it up good going अच्छा जा रहे हैं आप सभी right answer क्या हो जाएगा Champions का तो वह है इस तरोत जिसमें partly पुत्र के प्रिशाशन का वरणन किया गया है वह है आपका option number Indica क्या हो जाएगा Indica में जो है partly पुत्र के प्रिशाशन का वरणन किया गया है मेगर स्थिनीस की पुस्तक जो इंडिका है उसमें जो है पार्टली पुत्र पटना के जानकारी दी गई है पटना के प्रशाशन का वर्णन है नेक्श कॉशन देखिए किलो वार्ट प्रती घंटा किसकी एकाई है राइट आंसर क्या है बताएए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके स्क्रीन पर जो कॉशन है चैंपियंज का स्युत्र क्या हो जाएगा सभी बताएएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा जो भी चैंपियंज क्लास में नए है चैनल जरूर सब्सक्राइब करते जाएं क्लास आपकी रोज रात में 10 बजे से स्टार्ट हो जाती है स्क्रीन पर जो कॉशन है झाला कॉशन चैंपियंज को भी ब्हाजने वाला शाउशक क्या हों था इट आंसर कॉशन है कमेंट बॉक्स में कमेंट करक बताना है स्कीन पर جो कॉशन है陡 investments का right answer där सबी बताएंगे very good सभी champions right answer देंगे very nice champions very nice keep it up good going अच्छा जा रहे हैं आप सभी तो right answer for this question क्या हो जाएगा champs अभी बताएंगे तो megaakukanasthenes के दर्बार में जी तो सही उत्तर क्या हो जाएगा option number sellucas negator इसका सही उत्तर हो जाएगा क्या हो जाएगा सेल्यूकस निकेटर इसका सही उत्तर हो जाएगा वेरी नाइस शेंपियंज वेरी नाइस keep it up good going अच्छा जा रहे हैं आप सभी नेक्श कॉशन का अंसर देना है चैंपियंज नेक्श कॉशन क्या है यह रहा स्कीन पर अगला कॉशन पोलियो और चेचक रोग किसके कारण होता है राइट नाइस क्या है बताएए पोलियो और चेचक रोग जो होता है किससे होता है कमेंट बॉक्स में एक कमेंट कर बताना है वेरी नाइस शेंपियंज राजा, अजीत, बविता, दिवाकर, उपेंद्र, जेम, बियस, बल्वन्त मारको, हेमराज योगी, जैस्मिन पठान राइट आंसर फ़र दिस कॉशन क्या हो जाएगा चैंप, सबी बताएंगे तो राइट आंसर फ़र दिस कॉशन क्या हो जाएगा इसका option number, विशाणू के कारण होता है, किसके कारण, विशाणू के कारण होता है next question देखते हैं champions, next question क्या है, सातवे वेतन आयोग के अध्यक्ष कौन है आपने सभी ने सुनाई होगा, सातवा वेतन आयोग लग गया है, सभी की payment बढ़के आ रही है तो सातवे वेतन आयोग जो है, उसके अध्यक्ष कौन है, राइट आंसर क्या हो जाएगा, comment box में आपको comment करके बताना है तो right answer क्या हो जाएगा A.K. मातुर कौन है A.K. मातुर इसका सहीत तरो जाएगा सातवे वेतन आयोग के अद्दक्ष जो है A.K. मातुर है जिन्होंने सातवे वेतन आयोग के बारे में सरकार के लिए report प्रस्तुत की है Next question देखे champions next question क्या है यह रहाँ स्कीन पर बहुत धर्म के संस्थापक कौन है राइट आंसर क्या है बताइए बहुत धर्म के संस्थापक का नाम बताना है आप सभी के लिए right answer for this question क्या हो जाएगा champions सभी answer देंगे जो भी champions class में नए है चैनल जरूर सब्सक्राइब करते जाएं बैल आइकन आउन करके वीडियो को लाइक जरूर करते जाएं तो इसका right answer क्या है बहुत धर्म के संस्थापक कौन है गौतम बुद्दिस का सहीत्र हो जाएगा क्या हो जाएगा गौतम बुद्दिस का right answer हो जाएगा champions video like करते very nice champions very nice keep it up good going अच्छा जा रहे हैं आप सभी next question देखते है champ next question भारती क्रकेट टीम के मुख्य कोच कौन है right answer क्या है बताइए comment box में comment करके बताना है बारती क्रकेट टीम के मुख्य कोच का नाम क्या है comment box में comment करके बताना है screen पर जो question है very good right answer for this question क्या हो जाएगा champions तो इसका सहीत्र हो जाएगा आपका रवी सास्त्री क्या हो जाएगा रवी सास्त्री इसका right answer हो जाएगा champions जो भी class मेंने हैं रोज रात में 10 बजे से साड़ी 11 बजे तक ही एक class होती है आप रोज class जो हैं कर सकते हैं चैनल जरूर subscribe कर लें इस screen पर आपको आपका नाम दिख जाएगा next question देखते हैं दोस्तों परियावरन दिवस किस दिन मनाय जाता है right answer क्या है सभी बताएगे सभी का answer आना चाहिए champions right answer for this question बजरंग, जैक्सन, मनीशा, गरीमा, शुभम, संतोष, अंशुल, अजीत, पूजा, right answer for this question क्या हो जाएगा champions सभी बताएगे तो स्कीन पर जो question इसका सेयुत्तर क्या हो जाएगा, 5 June को हर साल मनाया जाता है, कम मनाया जाता है, 5 June को हर साल मनाया जाता है next question देखते है, champions next question क्या है, ICC के deputy chairman कौन है, बताएगे, ICC के deputy chairman का नाम क्या है, comment box में आपको comment करके बताना है screen पर जो question है, champions का right answer क्या हो जाएगा, तो ICC के deputy chairman कौन है, तो इनका नाम है, इमरान ख्वाजा, कौन है, इमरान ख्वाजा इनका नाम है, ICC के deputy chairman है, next question देखते है, champions next question क्या है, यह रहा स्कीन पर, हीरा कुंड बांध किस नदी पर है, सभी right answer देंगे, very nice champions, सभी right answer देंगे, क्या पूशा गया, देखे, सभी को बताना है, अलका कुमारी, विमलेश, विकास, नीतू, सीतारा, महावीर, नेहा, क्या हो जाएगा, इसका right answer बताएगे, सभी बताएगे, very nice, तिसका स्युत्र क्या हो जाएगा, champions, हीरा कुंड बांध जो है, महा नदी ओडी सा में है, क्य right answer for this caution, हेमरा, चंदन, राहुल, अर्जोन, सोनी, right answer क्या हो जाएगा, नेहा, सभी बताएगे, स्क्रीन पर जो caution है, कोमल, very nice, तो इसका सही उत्र क्या हो जाएगा, राश्र मंडल के महा सचे हो जो है, कमलेश शर्मा है, कौन है, कमलेश शर्मा, इसका right answer हो जाएगा, very good, very good champions, very good, जिनका भी questions गलत हो रहे हैं, उनको सही कर लें, और सही questions को ही आगे carry करें, गलत question मत ले जाएगा, नहीं तो आपके question गलत होंगे, वही याद हो जाएगे, next question देखते है, next question क्या है, तीन और से घिरे भूबाग को क्या कहते है, सभी का answer आना चाहिए, हेमरा, जियोगी पूजा चौधरी, सर्चेन, श्याम, पीर मुहम्मद, पीके यादो, ललिता यादो, चंदन, राइट आनसर क्या हो जाएगा, बताएगे, तीन और से घिरे भूबाग को क्या कहा जाता है, राइट आनसर फर इस question, comment box में comment कर बताना है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएग प्राय दीपी भाग कहते हैं उसके लिए, वेरी नाइस चैंपियंस, वेरी नाइस, keep it up, good going, अच्छा जा रहे हैं आप सभी, नेक्ट कॉशन देखिए, चैंपियंस, गौतम बुद्ध को किस नदी के किनारे ग्यान की प्राप्ति हुई थी, राइट आंसर क्या है, बताए किनारे गौतम बुद्ध को घ्यान की प्राप्ति हुई थी, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, गौतम बुद्ध को घ्यान की प्राप्ति निरंजना नदी के किनारे हुई थी, नेक्श कॉशन देखते हैं, नेक्श कॉशन क्या है, प्रतिरोध का ऐसाई मातर क्या है, ब जोस्तों जिस ततपरता से और जिस एनरजी से आप वीडियो के आंसर को दे रहे हैं उसी ततपरता और एनरजी के साथ में एक बार ज़रूर लाइक कर दीजिए Only on one time like दिल खुश हो जाए देखकर जिसको स्कीन पर जो कौशन है चैंपियंस का राइट आंसर क्या हो जाएगा ओम Next कौशन देखे मगद का कौन सा राजा मगद का कौन सा राज सिकंदर महान के समकालीन था In shot आप से पूछा गया है जिस समय सिकंदर था उस समय मगद का कौन सा राज राज साशन में था Right answer क्या है बताएगे स्कीन पर जो कौशन इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा सभी बताएगे बहुत ही बड़िया जिस जुनून के साथ में आप वीडियो आंसर के साथ में फॉलो कर रहे हैं उसी जुनून के साथ में एक लाइक जरूर कर दीजेगा इसका Right answer क्या हो जाएगा दोस्तों तो इसका Right answer हो जाएगा आपका घननंद क्या हो जाएगा घननंद इसका सही उत्तर हो जाएगा जिनका भी आंसर सही है उनके लिए भर भर के बधाईया और जिनका आंसर गलत हो रहा है बगल वाली का answer देखिए, सही answer करिए या स्क्रीन पर जो दिख रहा है, उसके answer से सही करिए राइट answer क्या हो जाएगा इसका? तो इसका राइट answer है घननन्द नेक्श कॉशन देखिए, नेक्श कॉशन ये दौनों green house प्रभाव के लिए सबसे ज़्यादा उत्तरदाई गैसों की category में से number one का इस्थान लिए हुए है तो इसका राइट answer क्या हो जाएगा? option number co2 और cfc राइट answer हो जाएगा, नेक्श कॉशन देखिए, champions, नेक्श कॉशन क्या है? milk of magnesia किसे कहते हैं? सब ही बताएगे right answer for this question great job champions, great job, बहुत बढ़िया, very nice champions, very nice right answer क्या हो जाएगा? नीतू सिंग, अजे, right answer for this question तो milk of magnesia किसे कहते हैं? तो magnesium hydroxide को कहते हैं, किसको कहते है? magnesium hydroxide को milk of magnesia कहते हैं, mgos2 right answer क्या हो जाएगा? magnesium hydroxide को milk of magnesia कहते हैं नेक्ट कॉशन देखते हैं अश्रू गैस का रासाइनिक नाम क्या है बताईए टियर गैस जो होती है उसका रासाइनिक नाम क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताना है सभी बताएंगे अजमत अली पूल चंद्र राइट आंसर क्या हो जाएगा सभी को बताना है ओम वीर लएक्सियनों इसका सैूत्तर हो जाएगा चैन्पियन्स नाइक्ट कॉशन चैंपियंस नेक्श कॉशन क्या है यह रहा दक पर जल का शुद्दतम रूप कौन सा है कमेंट बॉक्स इसका सही उत्र क्या हो जाएगा वेरी नाइस N2O के अलावा अगर कोई option आगया तो वो भी तो याद रखना है ना तो इसलिए chloro acetophenone भी याद रखिए N2O के अलावा जो है nitrous oxide के अलावा अगर कोई और नाम आता है तो आप इन में से कोई नहीं वाला answer मत लगाईएगा देखिएगा ये वाला answer दिख रहा है तो ये लगा दीजेगा स्कीन पर जो कॉशन है चैंपियंस राइट आंसर क्या है बताईए जल का शुद्रदम रूप क्या है तो वर्षा का जल इसका सही उत्तर हो जाएगा रेन वाटर इसका राइट आंसर हो जाएगा बहुत बढ़िया रोहेद प्रियंका सुशील अंकेद राइट आंसर क्या हो जाएगा वर्षा का जल नेक्श कॉशन देखते है नेक्श कॉशन क्या है सभी अमलों में सबसे अधिक समान तत्तों क्या होता है बताईए सभी अमलों में सबसे अधिक समान ततों क्या होता है तो राइट आंसर क्या हो जाएगा सभी अमलों में हाइड्रोजन होता है क्या होता है सभी अमलों में क्या होता है सभी अमलों में हाइड्रोजन होता है जल की इस्थाई का ठोड़ता का कारण क्या है बताइए सभी बताएंगे राइट आंसर फर दिस कॉशन ग्रेट जॉब चैंपियन्स ग्रेट जॉब जिस तत्परता से जिस एनरजी से आप आंसर दे रहे हैं उसी energy से एक like वीडियो को जरूर करिएगा स्कीन पर जो question है champions का right answer क्या है सबी बताएंगे very nice तो आप से पूछा गया है very good तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा champions तो इसका right answer हो जाएगा दोस्तों आप से जो question पूछा गया है जल की स्थाई कठोरता का कारण क्या है तो calcium और magnesium के bi-carbonate gel में घुले रहते हैं उसके कारण जल की स्थाई कठोरता हो जाती है next question देखते है champions next question क्या है यह रहा स्कीन पर अगले question का answer भारी जल का अडूसूत्र और अणूभार कितना होता है बताएगे D2O का अडूसूत्र और अणूभार कितना होता है right answer क्या है बताएगे comment box में comment करके champions एक like वीडियो को जरूर करें कायत सोवं वाइटी वेरिगोट प्रतिभा रिंकी महेंदर बलवन्त right answer क्या हो जाएगा बताएगे बारी जल का अडूसूत्र और अनूभार कितना होता है तो बारी जल का अडूसूत्र होता है D2O और deuterium oxide इसको कहते है और अनूभार इसका होता है 20 क्या हो जाएगा D2O deuterium oxide इसका नाम है और 20 इसका अनूभार होता है next caution देखते है champions जलकी इस्थाई कठोरता तथा आस्थाई कठोरता दूर करने के लिए किसका प्रियोग करते हैं राइट आंसर क्या बताइए सभी बताएंगे स्कीन पर जो कौशन इसका स्यूत्र क्या हो जाएगा बिमलेश महेंद्र रितू शास्त्री बबीता दुर्गा हेमंत राजी यू से सोडियम कार्वनेट को दूर करके निकाल के हम उसकी अस्थाई कठोरता या इस्थाई कठोरता को दूर कर सकते हैं तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दूर करने के लिए सोडियम कार्वनेट का प्रियोग करते हैं किसका सोडियम कार्वनेट का प्रियोग करते हैं नेक् nice champions very nice तो right answer for discussion क्या हो जाएगा H2O इसका सूतर होता है और 18 अनुभार होता है क्या हो जाएगा H2O जो है इसका सूतर होता है जलका और अनुभार कितना होता है 18 होता है next question देखते है next question क्या है हेलोजन में सरवादिक सरवाधिक प्रभावशाली ऑक्सी करण करता है बताए हेलोजन में सरवाधिक प्रभावशाली ऑक्सी करण करता क्या हो जाएगा राइट आंसर सब भी बताएंगे स्कीन पर जो कॉशन है हेलोजन में सरवाधिक ऑक्सी करण कौन है तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा क्लो नेक्स कॉश्ण देखे इस्टीलिया लोहे को जंग से बचाने के लिए जिंग की जो परत चड़ाई जाती है उसे क्या कहा जाता है राइड आंसर क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताना है मोहित कुमार, खेम, चंदर, गुलसन, संतोष, भीमम, संचे, पूजा, श्याम, केटी, ठाकुर, राजेश, पंकच, अनूप, अतुल, राकेश, मनीशा, पूजा, सचिन राइट आउस, क्या हो जाएगा इसका, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, उसको कहते हैं, गैलनाईशन, या जस्ती करण, या तो आप जस्ती करण कहलो, गैलनाईशन कहलो, जस्ती की परच चढ़ाना, या आपका, गैलनाईशन कहले, जो भी आप कह सकें, स्विक्षा अनुस क्या हो जाएगा सभी बताएंगे अपीना खानम अजय राहुल गरिमा इसकी इन पर जो कॉश्चन इसका सही उत्र क्या हो जाएगा ओम प्रकास कुछ वहा तो इसका राइट आंसर क्या है दूद को पायस या इमलसन की केडिगरी में रहते हैं नेक्ट कॉशन देखते हैं जल भीम सिंग प्रग्यासेन दिव्या भरद्वाग सतेंदर दीपेस अश्वनी लाइफ क्रियेशन ब्रिजेंदर विकास योती बलवंत विए शौधरी दिलीप सिंग देवदा जीम बीएस प्रेम मुहम्मद पूझा दीपक अर्जुन हेमराज वेरी नाइस शेंपियों तो सब्लाइक जाamped तो इसका राइट आसर नाइट्रोसर जल में सबसे कम घुलनसील गैस कूणосी है तो नाइट्रोस इसका राइट आंसर है कास्टिक सोड़ा का रासायनिक सूत्र क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके स्कीन पर जो कॉशन इसका सयूत्र क्या हो जाएगा सभी बताएंगे राइट आंसर दोस्तों वीडियो ज़रूर लाइक करते जाएं एक लाइक वीडियो को ज़रूर करें मुझे पता है मुझे भरोसा है कि मेरी महनत और एनरजी को देखते तो NAOH इसका राइट आंसर हो जाएगा नेक्ट कॉशन देखते हैं जिपसम का रासाइनिक नाम क्या है सीमेंट में जो जिपसम मिलाते हैं जिससे सीमेंट जमने में थोड़ी सी देर लगती है तो जिपसम का रासाइनिक नाम क्या है बताएगे अभी शेग, जेम, बीएस, वरड़न नहा सिंग्सुनी साहू राखी Cry good drink की राइट दानस क्या हो जाएगा गरिमा मुकेश अमरेंदर विमला स्थान्स जाराइट टानस क्या हो जाएगा कैलशिम सल्फेट क्या हो जाएगा CA SO4, H2SO, बहुत बढ़िया, क्या बात है, CA SO4, 10H2O, या कैल्शम सल्फेट, इसका सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर, बहुत बढ़िया, क्या बात है, क्या बात है, नेक्ट कॉशन देखते हैं, चैंपियन्स, ब्लीचिंग पावडर का रासाइनिक नाम क्या है, बताए क्या बात है, सभी आज एनरजी में लग रहे हैं, एकदम बादाम लगता है, शहर के सभी बिख चुके हैं, सभी ने बहुत जबर्जस्त वाला बादाम का हलुआ बनाया हुआ है, क्या बात है, सभी के आंसर सही हो रहे हैं, क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, क्या को bleaching powder का रासाइनिक नाम है calcium hypo chloride कहते हैं next question देखे baking soda का रासाइनिक नाम क्या है बताइए baking soda जो होता है उसका रासाइनिक नाम क्या है comment box में comment करके बताना है screen पर जो question इसका सहीत्तर क्या हो जाएगा सभी का answer आना चाहिए तो इसका माचिस उद्योग में प्रियुक्त किया जाने वाला रसाइन क्या है बताइए आपके घर में जो माचिस वगेरा आपने देखी होगी उसके उपर लाल और काले कलर का जो एक chemical रहता है वो क्या होता है माचिस उद्योग में किस रसाइन का प्रियुक्त करते हैं तो चिस लंगी होगे अच्छा जा रहे आप सभी नेक्ट काॉषन देखिए जंग लगने पर लोहे का भार कितना हो जाता है दोस्तों एक लाइक वीडियो को जरूर करिए मुझे पता है किस सो इस्टुडेंट है तो कम से कम पंद्रा सो प्लस तो लाइक हो ही गया होंगे इतना तो भरूसा कर सकता हूँ आप सभी पर स्कीन पर जो कॉशन है चैंपिन्स का राइट आंसर क्या हो जाएगा जंग लगने पर लोहे का भार क्या हो जाता है तो जंग लगने पर लोहे का भार बढ़ जाता है शिवराज, मदुमिता, राजदिवाकर, नीतु सिंग बहुत बढ़ियां क्या बात है क्या बात है बहुत बढ़ियां बहुत बढ़ियां नेक्श और देखिए milk of Magnesia किसे कहते हैं राइट answer क्या है comment box में comment कर बताएए milk of Magnesia किसे कहा जाता है comment box में comment कर बताना है सभी बताएंगे right answer for this question champions very nice keep it up good going अच्छा जा रहे हैं आप सभी तो right answer for this question क्या हो जाएगा champ सभी का वीडियो लाइक होना चाहिए और सभी को link share करके अपने दोस्तों को भी invite करना है तो right answer क्या हो जाएगा milk of magnesium magnesium hydroxide को कहते हैं किसको magnesium hydroxide को कहते हैं mgoh twice right answer क्या हो जाएगा magnesium hydroxide इसका सहीतर हो जाएगा बहुत बढ़िया silent तालिया आप सभी के लिए next question देखते है champions next question क्या है यह रहाँ screen पर bleaching powder का रासायनिक नाम क्या है तो calcium hypo chloride है एक बार यह रासायनिक नाम दुबारा से करवा दे रहा हूं जिससे आपको याद हो जाए क्योंकि अभी सबके गलत हुए थे skin पर जो question इसका सहीतर क्या हो जाएगा तो bleaching powder का रासायनिक नाम क्या है calcium hypo chloride है क्या हो जाएगा calcium hypo chloride इसका right answer हो जाएगा next question देखे चैंपियन्स boxide, corundum तथा cryolite, महत्वफूर अयस्श है आपको बताना है boxide किसका अयस्श है corundum किसका अयस्श है cryolite किसका अयस्ख है ये 3 question है तीनों के answer सेम है या अलग-अलग है ये आपको बताना है किसके ask हैं कोडल समझ लें ओक क्राइल लाइट समझ लें यह तीनों के टेनों ही meer का लिए लूमिनियम निकाली जाती है नेक्स कॉश्शन देखते हैं जिप्सम का राशायिनिक नाम क्या है बताइए अमर्दीब, भागवत, हिमान्शो बहुत बढ़िया राइट आन्सर क्या हो जाएगा सभी बताएंगे तो जिपसम का रासायनिक नाम चैल्जियम सलफेट इसलफेट इसका सही उत्तर हो जाएगा बहुत बढ़िया चैंपियंज बहुत बढ़िया next question देखते हैं जंग लगने पर लोहे का भार क्या होता है तो जंग लगने पर लोहे का भार बढ़ जाता है अगला question देखते हैं काश्टिक सोडा का रासायनिक सूतर क्या है बताइए right answer क्या हो जाएगा सबी बताएंगे यह रासायनिक सूतर याद कर लेना है आपके लिए क्योंगी दो या तीन रासायनिक सूतर आही जाते हैं स्कीन पर जो question है चैंपियोंस का राइटांस क्या हो जाएगा सभी बताएंगे वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें आप सभी की एनरजी और मेरी एनरजी लाइक को देखकर और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी दोस्तों एक लाइक ज़रूर करिएगा स्कीन पर जो कॉशन है चैंपियंस का राइट आंसर क्या हो जाएगा पीतल किसकी मिश्चिध हातु है तो पीतल जो है तामा और जस्ते की मिश्चिध हातु है किसकी है तामा और जस्ते की मिश्चिध हातु है पीतल नेक्ट पॉशन देखे हैलोजन में सरवादिक प्रभाव प््रभाव साली औक्सी करण करता कौन है अभी बताया था मैं इने आपके लिए एक बार thrive revision की तार पर इसका subscribed by से बता दीजिये राइट आंसर क्या थाएगा बताईए very good हैलोजन में सरवादिक प्रभाव साली औक्सी करन करता कहन है तो chlorine इसका right answer हो जाएगा क्या हो जाएगा chlorine इसका सहीत्तर हो जाएगा very good champions very good keep it up good going अच्छा जा रहे हैं आप सभी next question देखतें champions next question क्या है सिने बार किसका अयस्क है बताएए सिने बार जो है वो किसका अयस्क है right answer क्या है सभी बताएंगे सभी का answer आना चाहिए आनन्द संतोष बलवन्त अनीता राम फूल अर्विन मुहम्मद सादिक अर्मान मनीशा बिमले स्वंशिका मोनू राजदिवाकर सानू रामनिवास सूरज राकेस कोशल very good right answer क्या हो जाएगा इसका तो सिने बार जो है पारे का अयस्क है क्या हो जाएगा पारे का अयस्क है सिने बार नेक्ट गॉशन देखिए साधारन जलका अनू सूत्र और अनू भार कितना है बताएंगे right answer क्या हो जाएगा सभी बताएंगे very good प्रतिबा अब है जितेश हिमान सू right answer for this question क्या हो जाएगा चैंपियंस वीडियो को एक लाइक जरूर करें मुझे यकीन है कि आप सभी बहुत तक परता से वीडियो को भी लाइक कर रहे होंगे और काफी ज्यादा लाइक हो गए होंगे मुझे ऐसा भरोशा है स्कीन पर जो question है चैंपियंस का right answer क्या हो जाएगा तो इसका right answer है साधानन जलका अनुसूत्र होता है H2O और अनुभार होता है आपका 18 next question देखते हैं चैंपियंस next question क्या है ये रहा स्कीन पर अगला question comment box में अगले question का answer देना है सबी बताएंगे fuse star का टांका किसका बना होता है right answer for this question क्या हो जाएगा comment box में comment करके बताना है स्कीन पर जो question इसका सहीतर क्या हो जाएगा right answer for this question तो सीसा और टिन का बना होता है क्या हो जाएगा सीसा और टिन का बना होता है दोस्तों लगातार मेहनत कर रहे हम आपके लिए दिन रात और 22100 स्टुडेंट होने के बावजूद भी हमारे एक दोस्त ने अभी कमेंट बॉक्स में मैसेज सेंड किया है कि सर अभी 1000 लाइक बस हुए है बताईए जिन जिन ने वीडियो लाइक नहीं किया है कम से कम वीडियो लाइक तो करते जाएए एनरजी भी बनी रहेगी खुशी भी मिलेगी वीडियो भी अच्छा रहेगा और हम आपके लिए ततपरता से और महनत करते रहेगे तो दोस्तों एक बार बटन दबाने में क्या सोचना टिक टॉक पर दबाते हैं, फेस्बुक पर दबाते हैं, इंस्टा पर दबाते हैं आज सरस्वती माता जी के नाम पर पढ़ाई के मामले में भी एक बटन जरूर दबा दीजे स्कीन पर जो कॉश्चन इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर है, सोडियम कार्वनेट का प्रियोग करके हम जलकी स्थाई या और स्थाई का ठोड़ता को दूर कर सकते हैं, सरवाधिक आगहात वर्ण धातू कौन सी यह बताईए, कौन सी धातू को जादा से जादा पीट कर पतला किया जा सकता है, राइट आंसर क्या है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताना है, स्कीन पर जो कॉ जा सकते हैं, सोना इसका राइट आंसर हो जाएगा, नेक्श कॉशन देखते हैं, जलका सुद्धतम रूप क्या है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताईए, स्कीन पर जो कॉशन इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, यूनुस खान, रीना त्रिपाटी, फणी वीडियो, कांसा किस-किस की मिस्ध हातु है, बताईए, राइट आंसर फ़िस कॉशन क्या हो जाएगा, ये एक्जाम में पूछे काई काई जो आपसे बनना चाहिए, तो आपकी तैयारी बहुत जबरजस्त है, नहीं तो तैयारी करने में अभी आपको और मेहनत करनी पड़ेगी, रा फूगेस का रासायनिक नाम क्या है, बताईए, अभी मैंने आपको बताया था, एक बार रिवीजन भी हो जाएगा, और एक बार याददाश भी ताजा हो जाएगी, बताईए, राइट आंसर क्या हो जाएगा, क्लोरो एसिटो फिनोन इसका सैयुत्तर हो जाएगा, क्लोरो प्रक्रम से इस पात को तयार किया जाता है किसको इस पात को तयार किया जाता है लोहे से इस पात को तयार किया जाता है next question देखते हैं मानव द्वारा निर्मित प्रथम संसलिस्ट रेशा कौन सा था right answer क्या है बताईए comment box में comment करक बताना है सबी बताएंगे right answer for discussion मानव द्वारा संसलिस्ट पहला रेशा कौन सा था right answer comment box में comment करक बताना है skene पर जो question इसका सही उत्र क्या हो जाएगा रविंद्र कुमार सभी आंसर बताएंगे right answer for discussion क्या हो जाएगा बताएगे तो इसका सही उत्र क्या हो जाएगा पिटुबाए लोहा इसका right answer हो जाएगा पिटुबाए लोहा इसका right answer हो जाएगा next qaushan देखते हैं next qaushan क्या है किसी घोल का pH मान साथ से कम या साथ से अधिक हो किसी इसमें दो चीज़े पुछी गई है एक तो साथ से कम हो और एक साथ से अधिक हो तो वो क्या होगा क्रमशा साथ से कम वाला क्या होगा और साथ से अधिक वाला क्या होगा दो कॉशन एक साथ पुछ लिया है तो right answer क्या हो जाएगा इसका तो साथ से कम वाला जो है आपका अमल होगा और पिर जिसका पहला साथ से कम वाला अमल होगा साथ वाला उदासीन होगा और साथ से जादा वाला छारी हो जाएगा क्या हो जाएगा साथ से कम वाला अमल होगा साथ से ज्यादा वाला छारी होगा और जो बीच में होगा साथ होगा वो उदासीन की कटिगरी में आ जाएगा next question देखते हैं काच किसका मिश्रण है बताईए राइट आंसर क्या है काच किसका मिश्रण है सबी बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा बहुत बढ़िया रा राइट आंसर क्या हो जाएगा बताईए काच किसका मिश्रण है तो बालू और सिलिकेड का मिश्रण है काच किसका मिश्रण है बालू और सिलिकेड का मिश्रण इसका स compose बताईगा next question देखते हैं champions next question क्या है चैनल सब्सक्राइब करते जाएगे स्क्रीन पर आपको आपका नाम दिखते जाएगा जैसे ही आप चैनल सब्सक्राइब करेंगे और बैल आइकन दबाएंगे नोडिफिकेशन अन करने के लिए क्लास से जुड़ने के लिए इसकीन पर जो question है इसका right answer क्या हो जाएगा सबसे 14 धातू है हीरा और धातू है प्लेटिनम तो देखो दो question अलग-अलग है सबसे 14 धातू है प्लेटिनम दोनों अलग-अलग question है दो answer एक ही question में next question देखते हैं champions next question क्या है ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए उत्तरदाई गैस कौनसी है राइट आंसर क्या हो जाएगा बताईए संघर्ष प्रियंका सालिनी सुभाश शंद्र मनीश कुमार राज दिवाकर राइट आंसर क्या हो जाएगा सभी बताएंगे प्रतिमा वेरी गुड तो इसका सही उत्तर क क्या हो जाएगा कार्बन डेक्साइड और सी एफसी यानि की सीओ टू और सी एफसी राइट आंसर हो जाएगा नेक्श कॉशन देखे सभी अमलों में समान रूप से कौन सा तत्व विद्वान रहता है तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हाइड्रोजन सभी अमलों में रह की इस्थाई कठोरता का उदाहरण है नेक्ट कॉशन वेरी नाइस वेरी नाइस राइट डांसर देखना है आप सभी के लिए अगला कॉशन देखेंगे जी जी चलिए अगला कॉशन देखते हैं अगला कॉशन क्या है यह रहा स्कीन पर आधुनिक आवर्द सारणी में सोला परमाणू क्रमां किस ततो का होता है राइट आंसर क्या है बताएट आधुनिक आवर्द सारणी में सोला परमाणू क्रमां किस ततो का होता है राइट आंसर क्या है? कमेंट बॉक्स में एक कमेंट कबताना है सकीन पर जो question इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा सभी बताएंगे जो भी Champions चेंफिन क्लास में नए हैँ चैनल जरूर सब्स्क्राइब करें तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सोला परमाणू क्रमांग किस्ततों का होता है तो ये होता है सलफर का क्या हो जाएगा आधनिक आवर्थ सारणी में सोला परमाणू क्रमांग जो है सलफर का होता है नेक्श कॉशन देखते हैं नेक्श कॉशन क्या है ये रहा स्कीन पर अगला कॉशन आधनिक आवर्द सारणी में विद्दुत रनात्मक्ता पर क्या प्रभाव पड़ता है जब हम बाएं से दाएं जाते हैं तो राई तांसर क्या हो जाएगा इसमें जो है बढ़ती है क्या हो जाएगा बाएं से दाएं जब हम जाते हैं तो बढ़ती है राई आंसर क्या हो जाएगा बढ़ जाएगी next question देखते है next question क्या है यह रहा स्कीन पर आज के question बहुत ही अच्छे question है तो कोशिश करिएगा class last तक connect करने के लिए सभी question top quality के है थोड़ा सा आपको pressure डालना पड़ेगा दिमाग पर क्योंकि question जो है आपके science के है तो आपकी तैयारी भी जबर जस्त होगी प्लस आपका mind भी तोड़ा सा fresh हो जाएगा स्कीन पर जो question इसका सहयूत्र क्या हो जाएगा तो कौन सा अंग रक्त को साफ करने का काम करता है तो इसका right answer है kidney इसका सहयूत्र हो जाएगा kidney इसका right answer है printing mistake है यहाँ पर kidney answer हो जाएगा क्या हो जाएगा रक्त को साफ कौन करता है किडिनी साफ करती है तबी किडिनी खराब हो जाती है तो डायलिसिस कराना पड़ता है यहां पर यह printing mistake है माफ करिएगा किडिनी राइट आंसर आएगा इसका ठीक है ना next question देखते है next question क्या है इरहा screen पर अगला question protein की coach किसके द्वारा की गई थी बताएं protein की coach किसके द्वारा की गई थी right answer क्या है comment box में comment करके champions एक like video को एक like class के लिए एक like आपकी महनत के लिए और एक like मेरी महनत के लिए सभी एक साथ like करेंगे screen पर जो question इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा सभी बताएंगे very nice champions very nice keep it up good going अच्छा जा रहे हैं आप सभी तो right answer क्या है protein की coach किसने की थी बरजीलियस ने की थी किसने की थी वरजीलियस ने की थी बरजीलियस इसका right answer हो जाएगा very nice champions very nice जिनका भी जी जिनका भी answer सही नहीं है वो सही कर लिया करें और जिनका answer गलत हो रहा है वो तो बिल्कुल ध्यान से सही कर लिया करें तो अगला question देखिए अगला question क्या है इरहा स्कीन पर क्या पुशक है पौधे में permanent tissue कौन कौन से होते हैं बताएए पौधा जो होता है comment box में comment कर बताना है सभी का दिमाग आज घूहेगा सभी के mobile के बटन जो है आज कापेंगे कि कौन से question सही हो रहे हैं कौन से question गलत हो रहे है स्कीन पर जो कॉश्चन इसका राइट आंसर क्या है पौधे के पर्मानेंट टिशू कौन कौन से होते हैं तो जाइलम और फ्लोयम अगर जाइलम फ्लोयम नहीं रहेगा तो खाना पानी कैसे जलेगा पौधे का राइट आंसर क्या हो जाएगा पौधे के पर्मानेंट उतक कौन हुता है राइड अंसर क्या है comment box में comment कpell बताना है स्कीन पर जो question इसका सहीत्र क्या हो जाएगा बहुत बढियां हेमराजा योगी फासपोरस और आईरन पॉदे में फासपोरस और आईरन होता है स्कीन पर जो इसका क्या होजएगा उस्मा का अच्छा चालक क्या होता है तो उस्मा का अच्छा चालक होता है चांदी चांदी भी आंसर हो जाएगा माई का भी अच्छा हो जाएगा माई का जो होता है अधातू होते हो भी उस्मा का अच्छा चालक होता है जिनने आंसर चांदी दिया है उनका अंसर सही है चांदी ठीक ह option में अगर चांदी आता है तो चांदी भी आप लगा सकते हैं या माई का जिसको आप अब्रक बोलते हैं अब्रक जो भी है उश्मा का अच्छा चालक होता है next question देखे next question क्या है यह रहा स्कीन पर कौन सा तत्व धातु वा अधातु दोनों की तरह कारे करता है बताईए right answer क्या है comment box में comment करके बताना है इसकीन पर जो question इसका सही उत्र क्या हो जाएगा very nice comment box में comment करके बताना है right answer for this question देखे धातु में चांदी उसमा का सचा चालक है और अधातु में माई का अच्छा चालक है दो answer याद करके रखे क्या पता question में क्या पूछ ले right answer क्या हो जाएगा सबी बताएंगे तो कौन सा तो ये जो है तो आपका hydrogen इसका सही उत्र हो जाएगा hydrogen जो है धातु और अधातु दोनों की तरह काम करता है hydrogen इसका right answer हो जाएगा जिनके answer गलत हो रहे हैं बिल्कुल घबरानी की जरुएट नहीं है question को सही करिए revision जब कराऊंगा तो आप सही answer दीजेगा अगला question देखते हैं अगला question क्या है बल्व का filament किसका बना होता है बताएगे right answer क्या हो जाएगा comment box में comment कर बताना है right answer क्या हो जाएगा बताएगे नव्या सराफ screen पर जो question इसका सही उत्र क्या हो जाएगा तो बल्व का filament जो है आपका tungustन का बना होता है जिसका गलनांक होता है 33 अगर आप से पूछा जाए कि tungustन का गलनांक कितना होता है तो tungustन का गलनांक जो होता है 33 degree centigrade होता है ये भी याद करके रखिए पूछा जाता है क्योंकि next question देखते है next question क्या है ये रहाज screen पर पुटास alum जो होता है जिसको आप fit करी बोलते है उसका रासायनिक सूतर क्या होता है comment box में comment करके बताना है very good जी right answer क्या हो जाएगा मुकेस कुरे जी ये जो है one liner की class है इसमें option नहीं होते है one liner की class रात से 10 से 11 वजे तक 10 से 11 वजे तक होती है रोज रात में अगर आप optional class करना चाहते हैं तो दिन में 3 classes होती है आप class join कर सकते हैं चैनल को आप subscribe कर लीजे bell icon on कर लीजे रोज class होती है सुबब 6 वजे से आप पढ़े आ सकते हैं ये one liner की class है इसकीन पर जो question इसका सही उत्र क्या हो जाएगा तो potassium alum का सूत्र क्या होगा potassium aluminate sulfate इसको कहते हैं और KLSO4 जी half S2 ये 12 नहीं है यहाँ पर ये half S2 है ये जो है half S2 है 12 नहीं है उसको सही कर लीजेगा ये half S2 है 12 S2 है नहीं है ठीक है next question क्या है comment box में अगले question कहां से देना है screenshot ले लिया करिए अगले question पर जंप करते हैं देखे क्या पुशा गया अगले question में very nice hydra में विभाजन कैसे होता है बताईए right answer क्या हो जाएगा सभी बताएंगे comment box में description box में class का timing है आप देख सकते हैं चाहें तो मैं आपके लिए comment box में time table share कर देता हूँ आप comment box से time table देख लीजे सभी के लिए जो भी champions नए है channel जरूर subscribe करते जाएं hydra में विभाजन कैसे होता है नेक्श कॉशन देखते है चैंपियंस नेक्श कॉशन क्या है यह रहाज स्कीन पर अगला कॉशन देखते है comment box में answer देना है सभी के लिए जो भी champions class में नए है channel जरूर subscribe करते जाएं अगला कॉशन देखे नीत की बीमारी को क्या कहते हैं अगर किसी को सोने की बहुत ज़्यादा बीमारी हो तो उसे क्या कहते है comment box में comment करके बताना है स्कीन पर जो question इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा सभी champions answer देंगे right answer for this question क्या हो जाएगा comment box में comment करके very nice champions very nice keep it up good going अच्छा जा रहे हैं आप सभी right answer for this question क्या हो जाएगा champions तो need की बीमारी को क्या कहते है तो need की बीमारी को कहते है trypais somenosis क्या बोलते है trypainos somenosis इसका right answer हो जाएगा screenshot ले लीजिये need की बीमारी को क्या बोलते है trypainos somenosis कहते हैं इसका right answer हो जाएगा बहुत बढ़िया क्या बात है आप सभी मिलकर पढ़ते हैं मज़ा आता है अगला कॉशन देखते हैं अगला कॉशन क्या है ये रहाज के इन पर अगला कॉशन आप से क्या पुछागा टमाटर में कौन सा एसेड पाया जाता है बताएए सभी बताएंगे राइट आंसर मस्ती कुंदंटी रोनिज्जा चंचल भुमनेश्वर सिवानी आदित्य प्रधान सेन बल्वंत मारको बिमले सोनी साहू जेम बीएस राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका तो इसका सही उत्तर हो जाएगा टमाटर में कौन सा एसेड होता है तो टमाटर में ऑगजलेक एसेड होता है कौन सा एसेड होता है और जलेक एसेड होता है चैंपिएंस बैंकर ढेंडाएगा जैसे ही आप सब्सक्राइब करेंगे जो कवाष्फन इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा अप शीवेडियो को लाइक भी करेंगे और लिंक को शेयर करकर अपने दोस्तों को भी invite कर सकते हैं तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा ओजोन के नश्ट होने का कारण क्या है तो हाँ ओजोन देखो आपका cfc से भी नश्ट होती है sulfur dioxide से भी nitrous oxide से भी यह सभी जो है कारक जो है ओजोन के नश्ट होने के कारक है तो right answer for this question क्या हो जाएगा no2 so2 और cfc यह सभी कारक जो है ओजोन के नश्ट होने के कारक है next question देखते है next question क्या है यह रहा स्कीन पर अगला question पित रसका स्त्राव कहां से होता है comment box में comment करके बताना है स्कीन पर जो question इसका सही उत्र क्या हो जाएगा सभी बताएंगे आदित्य प्रधान काना राम अंकेत आकांशा प्रेम जीत श्याम डिंपी कपिल दीपेश अज्य हेम राज राइट आउसर क्या हो जाएगा इसका सभी बताएंगे तो पित्त का इस त्रावन कहां से होता है बहुत बहुत धनिवाद मित्र सेन यादो आपका बहुत बहुत धनिवाद मित्र सेन यादो जी की तरफ से 20 रुपेश का शेयर चैट किया गया है मित्र सेन यादो जी मित्र सेन यादो यादो जी आपका 20 रुपीश सुपर चैट करने के लिए हम बहुत बहुत आभार प् वार हुआ है तो मैं उन सभी आठ लाग स्टुडेंस की तरफ से आपका बहुत-बहुत धन्यवाद व्यक्त करता हूं अगला कॉशन देखिए चैंपियन्स अगला कॉशन क्या है यह रहाज की इन पर हैलो जन गुरुप में तत्वों की बैलनसी क्या होती है बताईए राइट आंसर क्या हो जाएगा हैलो जन गुरुप में तत्वों की बैलनसी क्या होती है तो एक इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या होती है एक होती ह नेक्ट कॉशन देखते हैं नेक्ट कॉशन क्या है इरहाज कीन पर अगला कॉशन बिटमिन कौन सी बिटमिन की कमी से शरीर में सूजन आ जाती है राइट आंसर क्या है बताइए कौन सा वो बिटमिन है जिसकी कमी से शरीर में सूजन आ जाती है सभी answer देंगे champions right answer क्या है बहुत बढ़िया क्या बात है सभी को आनंद आ रहा है न सभी के लिए अच्छा लग रहा है कि नहीं दिमाग पर जब जोर पढ़ रहा है तो आपके लिए question जब निकल कर आ रहा है तो आज आपको वाकई में आपकी क्या capacity है पता चल रही है कि नहीं बहुत अच्छी बात है तो इसका right answer क्या हो जाएगा तो इसका right answer है vitamin C तो vitamin C की कमी से सरीर में सूजन आ जाती है next question देखते है champions next question क्या है यह रहा स्कीन पर अगला question very nice solder धातू किन तत्वों को मिलाने से बनती है आपने देखा होगा electric उपकरणों को जोडने के लिए solder का प्रयोग करते हैं तो वो solder जो है किसके प्रयोग से किन दो धातूं को जोड कर बनाई जाती है right answer क्या है सभी बताएंगे very nice दिल खुश हो गया आप सभी के answers देखकर आप सभी का जज़वा देखकर और तैयारी देखकर वाकई में मजेदार तैयारी करके रखी आप सभी ने बहुत बढ़ी हैं चैंपियंस तो right answer क्या हो जाएगा solder जो है आपका tin और lead को मिला कर बनता है किसको tin और lead को मिला कर बनता है tin और शीशे को मिला कर बनता है tin और शीशा या tin और lead वाकई answer सही हो जाएगा next question देखते है champions next question क्या है यह रहा स्कीन पर अगला question lens का सूत्र क्या होता है बताइए अगर आप से पूछा जाए कि lens का सूत्र क्या है तो आप क्या बताएंगे right answer for this question क्या हो जाएगा lens का सूत्र क्या होता है तो चलिए देख लेते हैं इसका right answer क्या हो जाएगा तो lens का सूत्र जो होता है option number 1 upon focus 1 upon F बरावर 1 upon V minus 1 upon U यह lens का सूत्र होता है इसको note करके रखिये और lens की एकाई जो होती है diopter होती है ठीक है screen पर जो question इसका सही उत्र क्या हो जाएगा जी very nice champions very nice keep it up good going अच्छा जा रहे हैं आप सभी next question देखते है champions next question क्या है protein का पाचन किस enzyme के थ्रो किया जाता है right answer क्या है सब ही बताएंगे right answer क्या है comment box में विकास, साहिल, हिमांश, रोहित, यादव, राजेश, हिमांशू, निरंजन, रविंदर, हर्षा, ब्रजेश, मोनू, विजय, मिश्टर, अंकित, राजीव, सोनाली, जोती, ओल एक्जाम, सोमवीर क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया तो इसका right answer क्या हो जाएगा protein, क्या हो जाएगा, इसका right answer pepsin और trypsin, क्या हो जाएगा pepsin और trypsin मिलकर very nice champions pepsin और trypsin इसका right answer हो जाएगा जिनका भी answer गलत हो रहा है सही कर लिया करे, very nice champions वेरी नाइस नेक्ट कॉशन देखते हैं चैंपियोंस नेक्ष कॉशन क्या है यह रहास की इन पर अगला कॉशन मनुश्य में कितने जोड़ी गुर्ण सूत्र होते हैं बताएए राइट डांसर क्या हो जाएगा सबी बताएंगे जो भी चैंपियोंस क्लास में नए हैं चैनल गुर्ण सूत्र तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 23 जोड़े गुर्ण सूत्र होते हैं और 23 जोड़े को आप 23 गुर्ण दो कर देंगे तो आपका 46 भी आंसर सही हो जाएगा तो राइट आंसर हो जाएगा या तो 23 जोड़े बोल दीजिए या तो 46 बोल दीजिए बात ब एक लाइक जरू करिएगा दोस्तों सभी से निवेदन है जो भी नए शुडिंट आ रहे हैं एक लाइक जरूर करिएगा होसला बना रहता है वीडियो लाइक होते हैं तो होसला बना रहता है स्कीन पर जो कौशन स्का सःत्र क्या हो जाएगा तो इसका right answer है lactic amal खटे दूद में क्या होता है next question देखते है next question क्या है यहाँ स्कीन पर अगला question क्या पूशा गए देखे टंगस्टन का गलनांग कितना होता है बताYे 33-80 degree centigrade क्या हो जाएगा 33-80 degree centigrade next question देखते है next question क्या है इरहाज की इन पर अगला question क्या आप पुछा गया देखिए उतक किसके बने होते है right answer क्या है comment box में comment तक बताना है जितना टंगस्टन का गलनांक है उतने वीडियो लाइक होना चाहिए तब मज़ा आएगा टंगस्टन का जितना गलनांक है न उतने अगर वीडियो लाइक होंगे तब मज़ा और भी अच्छा आएगा मन और भी बढ़ियां खुश हो जाएगा प्रसन हो जाएगा 33-80 like 33-80 टंगस्टन के गलनांक के बराबर बहुत जबरजस्ट कॉशन का आंसर और बहुत जबरजस्ट लाइक स्कीन पर जो कॉशन इसका राइट आंसर क्या है उतक किसके बने होते हैं तो सैल के बने होते हैं सैल के ग्रुप के उतक बने होते हैं नेक्श कॉशन देखिए Champions next question क्या है ये रहा स्कीन पर अगला question क्या पुशा गया देखे Atom की खोज किसके द्वारा की गई थी Right answer क्या है बताइए Atom की खोज किसके द्वारा की गई थी सभी Champions से निविदन है वीडियो लाइक जरूर करें Class सब्सक्राइब कर लें Bell icon on करके वीडियो को लाइक जरूर करते जाएं स्कीन पर जो question है Champions का right answer क्या हो जाएगा सभी बताएंगे तो Atom की खोज किसने की थी Right answer for this question क्या हो जाएगा सभी Champions right answer देंगे तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा Atom की खोज जो है सभी बताएंगे एक हार्स पावर में कितने वाट होते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है सभी Champions right answer देंगे सभी का answer आना चाहिए तो राइट आंसर क्या हो जाएगा एक हार्स पावर में 746 वाट होते हैं क्या हो जाएगा 746 वाट इसका right answer हो जाएगा नेक्श कॉशन देखते है चैंपियंस नेक्श कॉशन क्या है यह रहाँ स्कीन पर आधनिक आवर्द सारणी में हैलो जन को किस समूव में रखा गया है राइट आंसर क्या है बताएगे सभी बताएंगे स्कीन पर जो question है नेहा सिंग राइट आंसर क्या है हेमराज योगी राहुल पंडित अर्जुन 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 एंटी पीसी दिलीप सिंग देवदा और्ली स्टेडियंट मर्स्ती जेम बीएस फनी वीडियो हैप्पी सिंग जोती रजस्क सूरज हिमानशू वेरी नाइस चैंपियंस राइट आंसर क्या है कमेंट बॉक्स में बताएए तो इसका सही उत्तर क्यों हो जाएगा है हेलो जन को ग्रुप नंबर 17 में रखा गया है किसमें ग्रुप नंबर 17 में रखा गया है नेक्ट कॉशन देखते हैं नेक्ट कॉशन क्या है यह रहा स्कीन पर अगला कॉशन आधुनिक आवर्थ सार्णी में 56 से 72 परमाणू संख्या किस ब्लॉक की है राइट आंसर क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है स्कीन पर जो कॉशन इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके स्कीन पर जो कॉशन इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा सभी बताएंगे राइट आंसर इस कॉशन बताएगे आधुनिक आवर्थ सार्णी में 56 से लेकर 72 परमाणू संख्या में क्या उपस्तित है राइट आंसर क्या हो जाएगा तो इनमें जो है ये एफ ब्लॉक कहलाता है कौन सा एफ ब्लॉक जो है 56 से लेकर 72 तक जो है एफ ब्लॉक है याद रखी के कॉशन पूछे जाते हैं तो राइट आंसर क्या हो जाएगा 56 से 72 तक एफ ब्लॉक है next question देखते है next question क्या है यह रहा स्कीन पर RH factor की खोच किसके द्वारा की गई थी right answer क्या है comment box में comment करके बताना है स्कीन पर जो question इसका सहीत्तर क्या हो जाएगा बताएए RH factor की खोच किसके द्वारा की गई थी comment box में comment करके बताएए तो स्कीन पर जो question इसका सहित्तर क्या हो जाएगा आरेच फेक्टर की खोच किसके द्वारा की गई थी तो राइट आंसर हो जाएगा आरेच फेक्टर की खोच जो है कार लेंट स्टीनर के द्वारा की गई थी किसके द्वारा कार लेंट स्टीनर इसका सहीत्तर हो जाएगा क्या हो जाएगा कार लैंट तीनर इसका राइट आंसर हो जाएगा next question देखते है चैंपियंस next question क्या है यह रहा screen पर अगला question अगले question का answer देना है क्या पूछा गया है देखिए सबसे जादा भारीध हातू कौनसी है बताईए right answer क्या हो जाएगा सबसे ज़्यादा भारी धातू कौन सी है right answer for this question comment box में comment करके बताना है screen पर जो question इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा सभी पूछेंगे अनिल tension मतलो सब पूछेंगे चिंता मत करो screen पर जो question इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा सबसे ज़्यादा भारी धातू कौन सी है osmium इसका सही उत्तर हो जाएगा osmium इसका राइट आंसर हो जाएगा next question देखते है next question क्या है दुनिया का सबसे छोटा पक्षी कौन सा है बताईए right answer for this question comment box में comment तर करके बताना है स्कीन पर जो question इसका सही उत्र क्या हो जाएगा दुनिया का सबसे छोड़ा पक्षी कौन सा है तो इसका सही उत्र हो जाएगा Hummingbird कौन सा है Hummingbird इसका right answer है Next question देखिए Next question क्या है ये रहा स्कीन पर Inert gas कौन सी gas कहलाती है बताएगे Inert gas कौन सी gas को inert gas कहा जाता है comment box में comment का बताना है screen पर जो question इसका सही उत्र क्या हो जाएगा तो inert gas किसको कहते हैं तो inert gas कहते हैं 18 ग्रुप में जो table 18 ग्रुप में जो gas होती है 18th group of table की जितनी भी gases हैं उन सब को inert gas कहा जाता है next question देखते है champions next question क्या है no idea get an idea सर जी screen पर जो question इसका सही उत्र क्या हो जाएगा हाँ noble gas भी कह सकते हैं next question देखते है champions next question क्या है इरहाज screen पर अगला question G का अधिक्तम मान कहां पर होता है right answer क्या है comment box में comment करके बताना है G का अधिक्तम मान कहां पर होता है comment box में comment करके बताना है स्कीन पर जो question इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा comment box में comment करके बताना है right answer for this question comment box में comment करके बताना है तो जी का अधिकतम मान कहां होता है तो ध्रूवों पर होता है ध्रूवों इसका right answer हो जाएगा जी का अधिकतम मान जो है ध्रूवों पर होता है जो भी Champions Class में नए हैं चैनल जरूर सब्सक्राइब करते जाएं आप सभी को याद होगा मैंने सुबह बोला था कि मैं आप सभी से एक Special Topic में भारत की राज्य और उनकी राजधानिया पूछूँगा सभी याद करके आए हैं भारत और राज्य और उनकी राजधानिया अगर याद कर गया हैं तो मैं पूछना शुरू कर रहा हूँ सभी बताना शुरू करेंगे तो राइट आंसर बताना हैं आप सभी के लिए आप मुझे बताएए आंधर प्रदेश की राजधानी का नाम क्या है कमेंट बॉक्स में जरा एक बार अपना रिवीजन तो करिए देखिए किस किस को कितनी कैपिटल याद है आंद प्रदेश की राजधानी क्या है बताइए तो आंद प्रदेश की राजधानी क्या है हैदराबाद इसका राइट आंसर हो जाएगा हैदराबाद इसकी राजधानी है और कुछ समय बाद इसका अमरावती को शिप्ट कर दिया जाएगा हैदराबाद अभी राजधानी है और अमरावती को प्रपोजड राजधानी बताये गया है proposed capital जो है अमरावती को बताया गया है चलिए अरुनाचल प्रदेश की राधधानी बताईए अरुनाचल प्रदेश की राधधानी क्या है जिसमें है दम वही है बाजी राव सिंगहम बताईए अरुनाचल प्रदेश की राधधानी क्या है comment box में comment करके बताना है स्कीन पर जो कॉशन इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा तो रवनाचल प्रदेश की राध्धानी क्या है इता नगर राइट आंसर हो जाएगा इता नगर इसका सही उत्तर हो जाएगा चलिए मद्द प्रदेश की राध्धानी बताईए मद्द प्रदेश की राध्धानी क्या है comment box में commenter के screen पर जो question इसका सई उत्तर सभी को बताना है مद्द पृदेश की राध 딱नी क्या है भोपाल इसका राईट आंसर है क्या हो जायेगा मद्द पृदेश की राध दानी क्या है भोपाल इसका राईट आंसर है चलिए अगला caution बताईए आप मुझे बताइए पंजाब की राधधानी क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट टक बताना है एक बर ख्विक रिवीजन के साथ-साथ आपका मस्त रिवाइज भी हो जाएगा दोस्तों बताइए पंजाब की राधधानी क्या है तो पंजाब की राजधानी क्या है चंडी गड़िस का राइट आंसर है पंजाब की राजधानी क्या है चंडी गड़िस का राइट आंसर है अच्छा मुझे हर्याना की राजधानी बताईए हर्याना की राजधानी क्या है देखते हैं किसमे है दम कौन है बाजी राव सिंग बताईए राज्जों की राज्धानिया पूछ रहा हूँ फिर अभी मुख्यमंत्री पूछूंगा एक के बाद एक सभी के जहें माइंड के फ्यूस थोड़ी देर के लिए लड़ खडाएंगे और सभी के आंसर सही हो जाएंगे स्कीन पर जो कॉशन इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा तो बिहार की राज्धानी क्या है पटना राइट आंसर हो जाएगा चलिए आप मुझे बताईए उत्तर प्रदेश की राज्धानी क्या है बताईए राइट आंसर क्या हो जाएगा उत्तर प्रदेश की राज्धानी क् लखनव राधधानी है चलिए अगला कॉशन बता दीजे असाम की राधधानी क्या है जिसमें है दम वही टिक पाएगा और वही बनेगा बाजी राव सिंगम बताएए असाम की राधधानी क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है तो असाम की राधधानी क्या है दोस्तों, सभी का अंसर आना चाहिए, अगर आज आंसर नहीं आया, तो question बुरा मान जाएगा, असाम की राधधानी क्या है, दिस पूर इसका राइटानी क्या है, चलिए अगला बता दीजे, 36 गड़ की राधधानी क्या है, जिसने पढ़ाई की होगी असल में टिक कर वही रह पाएगा वाकी सबी जो है सिर्ख खुजलाते रह जाएंगे कि ये हो क्या रहा है स्क्रीन पर जो कौशन ने बताएगे 36 गड़ की राधधानी क्या है तो राएपुर इसका राएट आंसर है क्या है राएपुर राधधानी है और अटल नगर जो है इसका प्रस्तावित नाम है अटल नगर अगर आपसे आप्शन में राएपुर की जगा अटल नगर आता है तो वो भी आपके लगाने योग एक option रहेगा अच्छा अगला कौशन बता दीजे गोवा की राजधानी क्या है वाकई में सही answer बताने वाला बहुत अच्छी पढ़ाई करने से ततपर है और वाकई में तयारी करके रखी हुई है तभी questions के answer मिल पा रहे है तो बताईए गुजरात की राधधानी क्या है आज तो एक एक करके सब निपट जाएंगे गुजरात की राधधानी क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताई दीजे राइट आंसर क्या हो जाएगा सबी का answer आना चाहिए तो गुजरात की राधधानी क्या है दोस्तों जिसमें है द अंदर ही अंदर मन प्रसंद हो रहा होगा और दिमाग आज बोल रहा होगा इतने दिन से जो मैंने मकारी करी है आज मेरा मालिक मुझसे सूथ समित हिसाब ले रहा है बहुत बढ़ियां तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हिमाचल प्रिदेश की क्या हो जाएगी शिमला इसक आप मुझे बता दीजे जारखंड की राधधानी क्या है बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा जारखंड की राधधानी क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है सभी का आंसर आना चाहिए जारखंड की राधधानी क्या है एक टॉपिक रोज कंप्लीट जहारकंट की राजधनी क्या है राची इसका राइटांसर है चलिए एक कदम आगे बढ़ते हैं करनाटक की राजधनी बतादी करनाटक ही राजधनी क्या है आज भारत भरमण हो ही जाए बिना पैसों के सारे इस्टेट घूमके आएंगे और सभी स्टेट के पता लगा के आएंगे राजधानिया क्या क्या हैं बिना टिकेट के सारे स्टेट के चक्कर लगाए जाएंगे तो राई टांसर क्या हो जाएगा बैंगलोर इसका राई टांसर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं केरला की राजधानि क्या है कमेंट ब तिरुवंतनम पुरम है क्या है तिरुवंतनम पुरम इसका राइट आंसर हो जाएगा चलिए महराश की राधधानी बता दीजे महराश की राधधानी क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है स्कीन पर जो कॉशन इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा बताएगे महराश कि रादधानी क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आज वाकई में मजा इसकदर आ रहा है कि सारे के सारे रक्षा बंदन के गुलाब जमुन कह रहे होंगे इसी लिए तुमने हमें खाया था कि आज कसर निकाल सको सभी के सभी कौशन आज ही पूछ लोगे क्या दिमाग ये कह रहा होगा मड़ीपुर की रादधानी क्या है इमफाल इसका राइट आंसर है क्या हो जाएगा इमफाल चलिए एक कदम आगे बढ़ते हैं मिजोरम की रादधानी बताईए मिजोरम की रादधानी क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है स्कीन पर जो कौशन इ लुक गए होंगे सब का दिमाद आज पानी पानी हो गया होगा इसकीन पर जो कॉश्चन इसका राइट आंसर बताईए थोड़ी दिर बाद बचे हुए कॉश्चन फिर से पूछूंगा स्टेट के कैसा लग रहा है दोस्तों मज़ा आ रहा है सभी के लिए कीपेट क्या बोल बैल आईकन ओन करके वीडियो को लाइक करते जाएं इसकीन पर जो कॉश्चन इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा सभी आंसर बताएंगे चैंपियंगे चैंपियंजक然后 के बताना है सुपर से बी ऊपर आपके माइंड की आज वाकई में बहुत जबड़ जस्त बाली परेड हो गई इतनी परेड तो 26 जनवरी 15 अगस्त में नहीं होई होगी जितनी आज हो गई राइट आंसर क्या हो जाएगा एस तुरण का ऐसा ही मात रख है मीटर पर सेकेंड स्क्वेर क्या हो जाएगा मीटर पर सेकेंड स्क्वेर तुरन का ऐसा ही मात रख है चैंपियंस एक बार वीडियो लाइक कर दीजे इसी बात पर जिन्होंने वीडियो लाइक नहीं किया है अच्छे मन से एक बार वीडियो लाइक कर दीजे मज़ा आ जाएगा स्कीन पर जो कॉश्चन इसका सही उत्र क्या हो जाएगा तुरन का SI मात्र क्या है मीटर पर सेकंड स्क्वेर नेक्ट कॉश्चन देखते हैं दाब का SI मात्र क्या है बताइए दाब का SI मात्र क्या है comment box में comment करके बताना है स्कीन पर जो question इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा तो दाब का ऐसा ही मातरक क्या हो जाएगा दोस्तों तो दाब का ऐसा ही मातरक है पासकल क्या हो जाएगा पासकल इसका सही उत्तर हो जाएगा दाव का ऐसाई मातरक है पासकल इसका सयुत्तर हो जाएगा नेक्श कॉशन देखते हैं नेक्श कॉशन क्या है यहाज कीन पर कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है अगले कॉशन पर जंप करते हैं मनुश की नेत्रों में बाहर के प्रकास को कौन नियंतरत करता है मनुश के नेत्र जो हैं बाहर से प्रकास आता है तो उसको नियंतरत कौन करके रखता है राइट आंसर क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताईए बहुत बढ़िया दोस्तों एक लाइक वीडियो को एक लाइक कौशन को एक आपकी मेहनत को एक लाइक आज जो दिमाग की परेड कराईए उसके लिए जिसमें से आपको समझ में आए वो वाक के रखिए और एक लाइक करते जाएए स्कीन पर जो कॉशन इसका सहीत्र क्या हो जाएगा तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कॉर्मिया क्या हो जाएगा कॉर्मिया इसका राइट आंसर हो जाएगा next question देखते हैं next question क्या है यह रहा स्कीन पर अगला question आवरत्ती की SI unit क्या है सुबह 6 बजे general awareness की class है जो भी channel पर आज जुड़े हुए हैं इसी तरह का जो है question answer का preparation आपसे सुबह भी कराये जाएगा optional में अगर आप channel पर आज पहली बार आए हैं तो optional question सुबह 6 बजे general awareness के होंगे class join करके सुबह 6 बजे correct login कर लीजेगा आज आज आएगा class में screen पर जो question इसका right answer क्या है तो इसका सहीत्तर हो जाएगा आपका हड़ जिसका right answer हो सूरज, रितिका, इफ्तकार, सचेन, हेमराज, सोभा, अनिल, निशा, सुमेत, रिंकू, विजे, सचेन, राजदिवाकर, इंदुर प्रकाष, नेहा, सरोज, निदी, सोनिया सभी का answer आना चाहिए comment box में comment करके तो kinetic energy का सूत्र क्या है तो इसका सूत्र है एक बटे दो MB square क्य के बताना है, स्कीन पर जो question है, champions, right answer क्या हो जाएगा, मज़ा आ रहा है सभी के लिए, right answer for this question क्या हो जाएगा, तो lens के power की unit क्या होती है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, diopter, क्या हो जाएगा, diopter, next question देखे, next question क्या है, इरहा स्कीन पर, मनुष्य में, यूरिया का निर में होता है, क्या हो जाएगा, लिवर में होता है, यूरिया का निर्मान, next question देखे, next question क्या है, इरहा स्कीन पर, अगला question, comment box में, comment करके बताना है, 15 से 16 वर्ष तक के लड़कों में, कौन सा हार्मोन बनता है, जिससे दाड़ी मूशे निकलती है, right answer क्या है, comment box में, comment करके ब स्कीन पर जो question इसका सही उत्र क्या हो जाएगा, सब ही बताएंगे, right answer for this question, तो 15 से 16 वर्ष तक के बच्चों में, जो हार्मोन बनता है, जिससे दाड़ी मूशे निकलती है, वो हार्मोन होता है, टेस्टेरोन इसका right answer हो जाएगा, वो हार्मोन कौन सा होता है, तो वो होता ह है, टेस्टेरोन इसका सही उत्र हो जाएगा, next question देखते है, next question क्या है, यह रहाँ screen पर, मनुश के सरीर में, insulin कहां से इस्तरावित होता है, right answer क्या हो जाएगा, comment box में, comment कर बताना है, screen पर जो question इसका सही उत्र क्या हो जाएगा, तो insulin जो है, मनुश के सरीर में, pancreas, अगनासे, इन में से कोई भी option आप बोल सकते हैं, pancreas भी answer होता है, अगनासे भी answer होता है, हिंदी, English, दौनों बरावर हो जाएगा, बहुत बढ़ियां, हिंदी, English, भाई, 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 right answer क्या हो जाएगा, pancreas, next question देखते हैं, next question क्य क्या हो जाएगा, इसका right answer, तो मनुश का एहद है, जो है, आपका, चार कोश्टक होते हैं, इसमें, चार चेंबर होते हैं, next question देखते हैं, next question क्या है, यह रहा स्कीन पर, genetics के जनक किसको कहा जाता है, बताएगे, दोस्तों एक like करिए, सभी, जिन्होंने video like नहीं किया है, request ह एक like सभी करेंगे, अगला question देखे, genetics का जनक कौन है, तो genetics का जनक जो है, Gregor John Mendel, क्या हो जाएगा, Gregor John Mendel को genetics का जनक या अनुवांशिक का जनक कहते हैं, बहुत बढ़ियां, क्या बात है, बहुत बढ़ियां, राहूल पंडित, मज़ा आ रहा है, लिख रहे हैं, आप तो क City吧 जो कॉशेंश का स्का सजीत्र क्या हो जाएगा कौण सा 1개 किसानों का मित्र माना जाता है राइट डूज इस कॉशन कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है इस답于 कोशन चैंपियंज को राइट चाहस क्या हो जाएगा दोस्तों एक like वीडियो को एक like मन से एक लाइक आपकी महनत के लिए जो महनत आप एक घंटे से कर रहे हैं एक like उस महनत के लिए दोस्तों अपनी महनत को like जरूर करिये और मेरे effort को मेरी महनत को भी एक लाइक जरूर दे दीजेगा तो विटामेनी किस-किस में पाई जाता है गाजर में सबसे जादा रहता है additional benefit के साथ में गाजर, मक्षन, अंडा, दूर ये सब भी ले सकते हैं लेकिन सबसे जादा जो है गाजर में होता है ठीक है न विटामेनी, next question देखते हैं, next question क्या है ये रहाँ, screen पर अगला question, प्रत्वी पर carbon dioxide gas की मातरा कितनी है, comment box में comment कर बताना है, screen पर जो question इसका सही उत्र क्या हो जाएगा, सभी बताएंगे right answer for this question, सभी का answer आना चाहिए, तो उसका सही उत्र क्या हो जाएगा, carbon dioxide gas की मातरा कितनी होती है, तो right answer हो जाएगा, 0.003% आपका सही उत्र हो जाएगा, 0.03% approach में answer सही हो जाएगा, ये तो actual बताया है, correct इतनी होती है, लेकिन approach में, answer में 0.003% भी जादा तर answer questions किताबों में देखा जाता है, next question देखते है, champions next question क्या है, ये रहाँ screen पर, पौधों में कौन सा हार्मोन उसकी व्रद्दी के लिए मदद करता है, right answer क्या है, बताएगे, मज़ा आ रहा है, सभी के लिए अच्छा लग रहा है, पढ़ने में, सभी से निविदन है, चैनल सब्सक्राइब करते जाएए, बेल आइकन अन करते जाएए, जुनों ने भी वीडियो लाइक नहीं क्या है, वीडियो लाइक भी करते जाए, screen पर जो question इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, सभी बताएंगे, तो right answer for this question क्या हो जाएगा, तो ये है, औक्सिन हार्मोन, कौन सा, औक्सिन हार्मोन इसका right answer हो जाएगा, next question देखे, जो भी चैनल सब्सक्राइब करेंगे, screen पर उनको उनका नाम दिखी जाएगा, बिटमिन के का रासाइनिक नाम क्या है, बताएए, right answer क्या है, बिटमिन के का रासाइनिक नाम, बिटमिन के का रासाइनिक नाम क्या है, बताएए, तो बिटमिन के का रासाइनिक नाम है, आपका, फिलिक्विनोन, क्या हो जाएगा, फिलिक्विनोन है, बिटमिन के का रासाइनिक नाम क्या है, फिलिक्विनोन इसका सही उत्तर हो जाएगा, next question देखते है next question क्या है ये रहा screen पर अगला question निमने कोशिकाओं मैंसे अच्छा निमने मैंसे कोशिका भित्ती किस में मौझूद होती है बताईए पादब कोशिका की जन्तु कोशिका किसमे कोशिका भित्ती होती है right answer कै बताईए सभी बताएंगे स्कीन पर जो कोशिकान इसका सहीत्र क्या हो जाएगा कोशिका भित्ती किसमें होती है पादब की जंदु कोशिका में तो रहाई टांसर क्या हो जाएगा पादब कोशिका में किसमें पौधों में होती है तो कोशिका भित्ती किसमें होती है पादब कोशिकां में पौधों में होती है next question देखते है next question क्या है यह रहाल screen पर जितने भी students channel subscribe कर रहे हैं सभी से कहना चाहूँगा सुबह 6 बजे general awareness की class है time table class का मैं comment box में share कर दे रहा हूँ आप time table ले लिजे फिर मैं आप सभी के लिए practice set paper भी दूँगा class में रोज practice set paper मिलते हैं इसमें क्या पूशा गया अभी केंद्रिये बल का formula क्या होता है तो अभी केंद्रिये बल का formula जो है mv square upon r होता है क्या हो जाएगा mv square upon r अभी केंद्रिये बल का formula होता है मैं आप सभी के लिए practice सेट वेपर की लिंक दोंगा जिसमें आप सभी के लिए practice सेट वेपर solve करके अपनी तयारी को और अच्छा कर सकते हैं आप सभी practice set वेपर में आप सभी notes बना सकते हैं वीडियो format में practice set वेपर हैं चालू करके छोड़ दीजे लगा दीजिए सारे कॉशन में पढ़के बोलके आंसर के सहत आपको बताता हूँ प्रैक्टिस सेट पे पर क्लास के लास्ट में जरूर ले लिजेगा स्कीन पर जो कॉशन इसका राइत आंसर क्या है गैलवनो मीटर का क्या काम होता है तो गैलवनो मीटर जो है विद्धुद धारा को मापने के लिए प्रियोग करते हैं क्या हो जाएगा इलेक्ट्रिक करेंट को मापने के लिए गैलवनो मीटर का प्रियोग करते हैं नेक्श कोशन देखते हैं। चैंपियंस नेक्श कोशन क्या है यह रहा सकीन पर अगला कोशन Humlor возможность में सभी को आंसा देना हैं जो भी Champions class में नए हैं चैनल सबस्क्राइब करते जाहिए। कमेंन बॉक्स में मैं time table share करते जा रहा हूँ आप सभी time table भी लेते जाएए लेंगिक प्रजिनन में संतान को जीन इस्थानांतरण का कितना प्रतीशत माता-पिता से प्राप्त होता है सपोस्थ अगर कोई मतलब जी लेंगिक प्रजिनन में संतान कोई संतान अगर उत्पन होती है तो उसको अपने माता-पिता से कितने जीन मिलते हैं राइट आंसर क्या है बताइए कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताना है तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा तो उसको अपने माता पिता से 50% जीन मिलते हैं बाकी वो अपने स्वयम की ग्रो होते हैं जो उसके आगे वाली पीडी में उसके थ्रो जाते हैं तो माता पिता से 50% जीन मिलते हैं बाकी उसके अंदर ही खुड डैवलप होते हैं तो राइट आंसर क्यों जाएगा 50% नेक्ट कॉशन देखते हैं क्या पुश गया है ब्लीचिंग पावडर में ब्लीचिंग एजेंट क्या होता है आपने जो ब्लीचिंग पावडर देखा होगा उसमें ब्लीचिंग जिससे होती है तो ब्लीचिंग कौन से रसायन के थो ब्लीचिंग होती है राइट आंसर क्या है बताना है आप सभी के लिए जो भी champions class में नए है practice set paper की link में comment box में share कर दे रहा हूँ आप सभी practice set paper लेते जाएए जिनको भी नीद लग रही है वो practice set paper लेते जाएए comment box में share कर दे रहा हूँ स्कीन पर जो question है champions का right answer क्या है सभी बताएंगे right answer for this question very good champions सभी का question answer सही होना चाहिए सभी ने महनत करी है सभी ने पढ़ाई करी है सभी के answer सही होना चाहिए तो right answer for this question क्या हो जाएगा champions तो bleaching powder में bleaching agent क्या होता है तो bleaching powder में bleaching agent आपका option number chlorine होता है क्या हो जाएगा क्लोरीन जो है bleaching powder में bleaching agent का काम करता है क्लोरीन जो है bleaching powder में bleaching agent का काम करता है क्लोरीन साफ सफाई करता है bleaching powder से जो साफ सफाई होती है next question देखते है champions next question क्या है यह रहाज कीन पर अगला question comment box में comment करके अगले question का answer देना है सबी के लिए जो भी चैंपियन्स क्लास में नए है चैनल जरूर सब्सक्राइब करते जाए अगली कॉशन पर जंप करें चलिए जंप मारते हैं नेक्श कॉशन पर और ये हम पहुँच गए अगली कॉशन पर चूना पत्थर का रासाइनिक नाम क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है स्कीन पर जो कॉशन इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा बताएए चूना पत्थर का रासाइनिक नाम क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है जो भी चैंपियन्स क्लास में नए है चैनल जरूर सब्सक्राइब करते जाएं स्कीन पर जो question इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा सभी बताएंगे right answer for this question चूना पत्थर का रासाइनिक नाम क्या है तो right answer क्या हो जाएगा चूना पत्थर का रासाइनिक सूतर CACO3 इसका सही उत्तर हो जाएगा क्या हो जाएगा CACO3 इसका सही उत्तर हो जाएगा क्या बात है Champions क्या बात है आज तो वाकई में ऐसा लग रहा है गंगा नहाली एकदम question right answer इतने right answer हो गए कि सभी को मज़े ही आ गए सभी को जो है मज़े आ गए very nice champions very nice keep it up good going अच्छा जा रहा है next question देखे, next question क्या है, यह रहा स्कीन पर hydrogen परमाडू की त्रिज्या कितनी होती है right answer क्या है, बताए, सबी के लिए practice set way पर की link share कर रहा हूँ practice set way पर जिस जिसको भी चाहिए, comment box में link जा रही है पकड़ते जाएगा, नीले color की जो link मिलेगी आपके लिए स्कीन पर जो question इसका सही उत्र क्या हो जाएगा, तो इसका right answer है hydrogen परमाडू की त्रिज्या कितनी होती है, तो 0.037 nanometer इसका सही उत्र हो जाएगा very nice, आपके लिए comment box में देखिए, monkey बने हुए हैं और सभी exams के लिए practice set way पर हिंदी में लिखा हुआ है ना नीले कलर की जो link है na http.www.youtube.com बाली जो नीले कलर की link आ रही है ना उस link पर click करके practice set way पर लेते जाएगे, जिसको भी चाहिए है 175 प्लस practice set way पर है, स्कीन पर अगला question देखिए, क्या पूशे गया है अगले question में, आधुनिक आवर्थ सारणी में, आधुनिक आवर्थ सारणी में, 34 तत्तो समूग किस से सम्मन्दित है राइट answer क्या है, नीले कलर की जो link है, डायरेक्ट आपको इस link पर click करना है जिससे आप डायरेक्ट practice set paper पर पहुँचेंगे, और वो practice set paper आप solve करके आने वाले exams की आप अच्छी तयारी कर सकते है next question देखते है champions, next question क्या है, यह राइट स्कीन पर अगला question, comment box में अगली question का तो इसका right answer क्या है 34 आवर्ट जो है, 16 वे ग्रुप से है, किस से, 16 वा ग्रुप जो है आपका, 16 वा ग्रुप है, 18 वा नहीं, 16 वा ग्रुप, जी right answer for this question, 16 वा ग्रुप स्कीन पर जो question इसका सही उत्र क्या हो जाएगा, सभी answer देंगे, practice set paper की link पर click करके, practice set paper ले सकते हैं, जिन जिन को भी practice set पर बचेए, तो पैनिसलीन की coach किस ने की थी, Alexander flaming ने की थी, Alexander flaming ने पैनिसलीन की coach की थी, next question देखते है, champions, next question क्या है, यह रहा, स्कीन पर अगला question, comment box में comment करके बताना है, अगले question का answer, जो भी champions class में ने है, सुबर 6 बचे, general awareness की class है, सभी को आना है, अगला question क्या है, देखे, sodium by carbonate का रासायनिक सूतर क्या है, खाने वाला जो soda होता है, जी, उसका रासायनिक सूतर क्या है, comment box में comment करके बताना है, very good, सभी का answer आना चाये, क्या बा नह, CO3 इसका right answer हो जाएगा, नह, CO3 इसका सही उत्तर हो जाएगा, next question क्या है, इरहाज screen पर अगला question, अमल राज, अमल राज में HCL और HNO3 का अनूपात कितना होता है, जिसमें सोना घुल जाता है, अमल राज में, तो अमल राज में HCL और HNO3 का अनूपात कितना होता है, comment box में कमेंट करके बताना है जिनको भी प्रैक्टिस सेट पर बचेए कमेंट बॉक्स में नीले कलर की एक लिंक आ रही है जिसमें हिंदी में लखा हुआ है प्रैक्टिस सेट पर लिंक उस लिंक पर क्लिक करके प्रैक्टिस सेट पर लेते जाएए सबी एक्जाम के लिए प्रैक बाड़ासी दर्पन का सूत्र क्या होता है कुमेंगे राइट पॉर्न और कुशन सभी का आंसर आना चाहिए यह सूत्र होता है आपका 1 upon v plus 1 upon u equal to 1 upon f यह सूतर होता है आपका 1 upon v plus 1 upon u equal to 1 upon f यह दरप्ण का सूतर होता है अभी picture बाकी है हमारे दोस्तों अभी तो capital बाकी है अभी capital में फिर से धुआ उडाना है सभी के लिए बिलकुल capital में फिर से answer देना है सबको जल्दी-जल्दी अभी capital बच्ची हुई है अभी कोई इदर उदर नहीं जाएगा कौन सा पुरुस हार्मोन कौन सा है right answer क्या बताइए सभी बताएंगे screen पर जो question इसका सही उत्र क्या हो जाएगा सभी बताएंगे very nice champions very nice right answer for this question क्या हो जाएगा तो इसका सहीम उत्र हो जाएगा option number G टेस्टरों जो है इसका जी आज आज आईए फिर वह चाहर्मोन सा है तो पुरुस हार्मोन टेस्टरों जो है पुरुस हार्मोन कहलाता है next question देखते है champions next question क्या है यह रहा सकेंद पर Newton के पहले नियम को क्या कहते हैं बताइए Newton के पहले नियम को क्या कहते हैं सभी जो हैं मैदान में आने को तयार रही है अभी capital पूशने वाला हूँ थोड़ी दिल से सबकी नीद भाग जाएगी जब caution के answer धराधर type होंगे बगल वाला उठके कहेगा भाई हो क्या गया है तुझे ना खुद सो रहा है ना मुझे सोने दे रहा है इतनी जल्द जल्दी answer दे रहा है ऐसा लग रहा है जैसे कौन बनेगा करोड़ पती का firm भर रहा है भाई स्कीन पर जो question इसका सहीतर क्या हो जाएगा तो Newton का पहला नियम जड़तों का नियम कहलाता है next question देखते है next question क्या है यह रहा स्कीन पर Hydra में प्रजनन कैसे होता है बताएए right answer for this question comment box में video एक like जरूर करें दोस्तों जिनों न भी video like नहीं किया है video like जरूर करते जाएए आप अपनी महनत के लिए आप अपने दिमाग के लिए आप अपने उंगलियों की ताकत के लिए जिससे आप इतनी जल्दी जल्दी type करके भेज रहे हैं आप अपने लिए और हमारी महनत के लिए एक like जरूर करें स्कीन पर जो question इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा बताएए तो hydra में प्रजनन जो है मुकलन या बडिंग इसको मुकलन भी बोलते हैं हिंदी में बोलते हैं मुकलन हिंदी में बोलते हैं मुकलन और इंग्लिश में बोलते हैं बडिंग दौनों आंसर सही है नेक्श कॉशन देखें नेक्श कॉशन क्या है प्लाजमा में पानी का प्रदीशत कितना होता है रक्त में प्लाजमा होती है उसमें पानी का प्रदीशत कितना रहता है कितनी प्लाजमा में पानी होती है शरीर में तो बहुत ज़्यादा पानी होता है तो प्लाजमा में कितना पानी होता है बताइए स्कीन पर जो कॉश्चन इसका सहीत्र क्या हो जाएगा तो प्लाजमा में कितना पानी होता है तो 90-92% प्लाजमा में पानी होता है जो भी आज चैनल पर नए जोड़े हैं स्टुडेंट सुबह छे बजे जनरल अवेनेस की क्लास है अल्ली मॉनिंग सिक्सुक्लोग चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन आन कर लीजिए छे बजे करेक्ट क्लास में एंट्री ले ले नहीं है स्कीन पर जो कॉशन इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा बताएगा आवर साणी में दाएं से बाहे तरफ दाएं तरफ से तत्वों को किस नाम से जाना जाता है दाएं तरप के तत्व जो होते हैं बहुत जवर्जस्त नाम है बहुत जवर्जस्त नाम है बहुत जवर्जस्त नाम है क्या नाम है बहुत बढ़िया नाम है इनका अभी एकदम कौशन के बराबर ही नाम हो गया था इनका तो अधातू के रूप में जाना जाता है क्या हो जा स्कामण करें पर कितने स्कींट वियुकृतो संसुल में क्यों ख Joyce अधनिक है के धाएगा को जाएगा इस का सही उत्र हो對不起 कितए डिल मेंiche चैंपियंगे लोक में चोशण कोशन पुटास अलम का रासयनिक सूत्र क्या है विए एलम का रासयनिक सूत्र क्या है कमेंट-वक्स में कमेंट को बताना है सभी का अंसर आना चैये सभी को मज़ा आ रहा है बढ़ Pizza6 मे तोड़ा सा अपने आ Анप में एक अच्छा positive response देखने को मिल रहा है अब ही करी जब सब caution सही हो रहे हैं तो तो उसका right answer क्या हो जाएगा रासाइनिक सूतर क्या होता है इसका potassium aluminum sulfate क्या हो जाएगा potassium aluminum sulfate इसका सही उत्र हो जाएगा very good क्या बात है क्या बात है बहुत बढ़ियां राइट आंसर फर दिसकॉशन क्या हो जाएगा पुडेशियम, ऐलुमिनल सल्फेट, सूत्र तो मैंने आपको पहले भी बता दिया था सभी का राइट आंसर बहुत बढ़ियां अच्छा अच्छा ऐसी है क्या बात चलिए सभी मैदान में आजाएए सभी मैदान में आजाएए फिर से एक बार सभी मैदान में आजाएए एक बार फिर से सुरू करते हैं राज्यों और राजधानियों का एक ऐसा दिल्चस्प खेल जिसमें सभी जो है या तो pass हो जाएंगे नहीं तो confused हो जाएंगे चलिए तिरिपूरा की राधधानी बताईए तिरिपूरा की राधधानी क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताईए तिरिपूरा की राधधानी क्या हो जाएगा चलिए अगला कॉशन बताईए बैश वेंगॉल की राधधानी क्या है कमेंट बॉक में कमेंट करके बताईए बैश वेंगॉल की राधधानी क्या है कमेंट बॉक्स में इसकीन पर जो कॉशन इसका सही उत्र क्या हो जाएगा सब भी बताएंगी right answer for this question तो बेश बेंगॉल की राधधानी क्या है कोल कता इसका right answer हो जाएगा क्या हो जाएगा कोल कता इसका right answer हो जाएगा चलिए अब union territory की बात आ जाती है ये तो हमने capital complete कर दी union territory की बात हो जाती है अंडमान और निकुबार की राधधानी क्या है बताएगा इसकीन पर जो question इसका सहीत्तर क्या हो जाएगा अंडमान और निकुबार की राधधानी क्या है चलिए अल्दी सिर्फ और सिर्फ अंडमान और निकुबार की राधधानी क्या है comment box में बताना है तो right dancer क्या है, port blayer, क्या हो जाएगा, port blayer, इसका right dancer हो जाएगा, port blayer, next question बताईए, चंडीगर की राधधानी क्या है, बताईए, चंडीगर की राधधानी क्या है, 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 चंडी एवम नगर हवेली की राधधानी क्या है दादर एवम नगर हवेली की राधधानी क्ल कर टॉपिक अभी से बता दे रहा हूं कल सारे के सारे राज्यों के मुख्यमंत्री पूछूंगा सिर्फ और सिर्फ मुख्यमंत्री मैं लिख दूँगा मद्यप्रदिस के मुख्यमंत्र आपको नाम बताना है मैं लिख दूँगा चंडीगर के मुख्यमंत्री पंजाब के मुख्यमंत्री आपको नाम बताना है मैं लिख दूँगा हर्याणा के मुख्यमंत्री आपको नाम बताना है मैं लिख दूँगा पश्यमंगाल के मुख्यमंत्री आपको नाम बताना है कल क टापिक बढ़ी आया है ना कल का टापिक कबर लेंगे कि और सरल टापिक दे दूँ इससे तो easy topic नहीं होगा जितना मैंने बताया है right answer क्या हो जाएगा comment box में comment कर बताइए दमन और दीम की राधधानी क्या हो जाएगी तो दमन हो जाएगी क्या हो जाएगा दमन हो जाएगी दमन और दीब की राधधानी क्या है दमन दीब की राधधानी दमन है दिल्ली की राधधानी क्या है बताएगे दिल्ली की राधधानी क्या है दिल्ली की राधधानी क्या है दिल्ली की राधधानी क्या है चलिए लक्षदीब की राधधानी बताईए लक्षदीब की राधधानी क्या हो जाएगा comment box में comment करके बताना है लक्षदीब की राधधानी क्या हो जाएगा सभी champions बताएंगे तो लक्षदीब की राधधानी क्या होगा करावती इसका right answer है लक्षदीब की राधधानी है करावती next question बताईए pondicherry की राधधानी क्या हो जाएगा comment box में comment अगर के हो जाएगा pondicherry की राधधानी pondicherry ही है तो दोस्तों ये हो गए आपके सभी राज सभी union territory जिसके हमने question answer complete कर लिए जो है आपका सभी राज़यों की सभी राज़यों के मुख्य मंत्री then परसों का topic है सभी राज्यों के राज्यपाल कलका और परसों का दोनों topic मैंने बता दिये हैं कल जो है सभी राज्यों के मुख्यमंत्री पूछूँगा और परसों पूछूँगा सभी राज्यों के राज्यपाल ठीक है सभी से निवेदन है जो भी student class में नए है चैनल जरूर subscribe करते जाए bell icon on करके वीडियो को like जरूर करते जाए comment box में practice set paper लिंक जा रही है जिस जिसके पास भी practice set paper नहीं है solve करने के लिए आप practice set paper ले सकते हैं जो भी channel पर नए है channel subscribe जरूर कर ले bell icon on करके वीडियो को like जरूर करते जाए जो भी channel पर नहीं है ध्यान रखेगा आप सभी के लिए practice set paper की link भेज रहा हूँ practice set paper आपके लिए बहुत ही ज़्यादा important है उसकी importance को समझे उनको solve करिए comment box में link जा रही है उस link को पकड़िए practice set paper की link को पकड़िए और सुबह 6 बजे सभी को आ जाना है class का time over हो गया है बाकी आप सभी को मज़ा तो आया की नहीं आया मज़ा आया सभी के लिए आज की class में कैसी लगी class कैसा लगा आपका experience जो भी नए student आज class में join हुए हैं आपको कैसा लगा पड़के आज हमने 280 question कंप्लीट किया है 280 question कंप्लीट किया है हम सभी ने मिलकर स्क्रीन पर जो question है आपके लिए इसका right answer बता दिया था मैंने आज हम सभी ने मिलकर 280 question कंप्लीट किया है आपने सोचा डेड़ घंडे की class में हमने अच्छे खासे question कवर कर दिये जी बहुत बहुत मज़ा आया सभी के लिए सभी को अपनी जो है capacity पता चली सभी को अपनी जो है quality पता चली और सभी ने आज अपने mind से काम निकलवाया अपना comment box में देखिए link जा रही है नीले कलर की जो link है उसको पकड़िए link जो है नीले कलर की उसको पकड़िए कल का topic मैंने बता दिया है कल topic है सभी राज्यों के मुख्यमंत्री पूछूंगा सभी याद करके आईएगा कल फिर दिमाग से challenge लेंगे कल फिर दिमाग से लड़ाई होगी कल फिर हाथों से जो है message type करने में questions के answer type करने में दिमाग को फिर से एक प्रकार से हराया जाएगा आज से हम रोज एक नया topic जो कर रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जिसको जो भी पूछना है पूछिये मैं बता दूँगा offline होता हूँ मैं 10 minute तक offline रहता हूँ आपको जो कुछ भी पूछना है 10 minute तक मैं आपकी सारी चीज़े सुनता हूँ आपको बताता हूँ दोस्तों महनत होती है देखे आपने भी इतनी महनत करी आपने देढ़ घंटे इतनी महनत करी देढ़ घंटे आपने कॉछन टाइप किये देढ़ घंटे कॉछन के आंसर दिये सबी जो है वीडियो को लाइक जरूर करिएगा अपने दोस्तों को भी सजेस्ट किया करिए क्लास के बारे में जी जी ऐसा ही पेपर आता है गुरूप D में NTPC के फर्स्ट स्टेज जो है आपका यही पेपर रहेगा जी MTS में भी हमारी कॉश्चन जो हैं काफी जादा आए हुए हैं आप MTS के पेपर उठा के देखिए जी सोनी साहो जी बिल्कुल बहुत बहुत धनेवाद सहलेंदर भाईया जी कप खुश्बू गोर बहुत बहुत धनेवाद जी आप भी आराम करिए कमेंट बॉक्स में प्रैक्टिस साथ विवर का लिंक शेयर कर रहा हूँ आप सभी ले लीजिए सभी को एक साथ प्रणाम ठीक है क्योंकि बहुत जादा कंटिन्यू मैंने बोला है तो गला थोड़ा सा है लग गया है सुबह की क्लास जादा अगर और बोलूँगा न तो सभी के लिए गुड़नाइट सभी के लिए गुड़नाइट और बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जे आप सभी जे बहुत बहुत धन्यवाद सभी आराम से सो जाएगा सुबह 6 वजे मिलना है सभी के लिए ठीक है ना कमेंट बॉक्स में प मेरी है उस ID पर click करके आप practice set paper solve करिये और सभी से all exam guide guru practice set paper की जो link है वो मैं यहाँ से share कर रहा हूं आप सभी उस पर link पर click करके practice set paper को solve करिये और practice set paper को solve करने के साथ साथ video को like जरूर करते जाएए जिन्हों ने video like नहीं के है request है आप सभी से जो भी channel पर नहीं है चैनल जरूर सब्सक्राइब करते जाएगा बैल आइकन आउन करके वीडियो को लाइक जरूर करते जाएगा बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आप सभी का जो भी चैनल पर नए है चैनल जरूर सब्सक्राइब करते जाएगा बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, चलिए दोस्तों मैं भी offline होता हूँ, आप भी आराम करिए, गुड़नाइट सभी के लिए, सभी के लिए एक साथ गुड़नाइट, सभी का एक साथ धन्यवाद, सभी अपना अपना take care करिएगा, अच्छा ऐसा है क्या बाद, बहुत वाली class में आ जाईगा मैं अब offline हो रहा हूँ जो भी नए student है आपकी help के लिए पुराने student अभी class में रहेंगे मैं भी offline पांच मिनट तक आपकी सब बाते शुनूँगा जो आपको पूछना है message के माद्धिया हमसे पूछ सकते हैं मैं कोशिश करूँगा जाता से जादा जब आप दे सको और पुराने student नए students की सभी help करेंगे सभी अपने दोस्त हैं सभी अपने family members हैं आज से सभी आया है class में सभी को class के बारे में सारी चीज़ें आपको बतानी है description box में जादा जानकारी के लिए आप चेक कर लिए description box ठीक है चलिए आप मैं offline हो रहा हूँ मिलते हैं हम सभी सुबह 6 बजे offline सुन रहा हूँ जो कुछ भी बोलना है लक्षमी लक्षमी चौरसिया आपको जो कुछ भी बोलना है offline बोलिए मैं सुन रहा हूँ tension मत लिए मैं 10 minute तक रहता हूँ न offline आप सभी के questions के answer दूँगा चिंता मत करिये ठीक है चलिए मैं भी offline होता हूँ जाएगा ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद जी हाँ ठीक है जी मीना पांड़ी चनल स्वश मिलते हैं सुबह 6 बजे बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों